हेलो गाईज, वेलकम बैक टो फुटबाल चेमबर और इस खुशी को देख के आपको समझ में आ गया होगा कि क्या हुआ है मैच में मतलब बार्सलोना ने नपोली को पूरा मतलब पोजेशन वाइस नहीं हम कहेंगे डॉमिनेट हिया लेकिन बार्सलोना ने एक एफेक्टिफ जावी अपने होमवर्क्स डन करके आया थे जावी इस गेम के लिएकदम से प्रिपेर हो के आया थे और उसका हमें क्लियर अब्जरवेशन पिछ पे देखने को मिला और मैं आपको अभी क्लिप्स भी दिखाऊंगा मैच के जिससे आपको समझ में आ जागा कि किस तरह हमने क्या करते हैं इफेक्टिव तरीके से बॉल को जो है क्या करते हैं मूव किया और हमने गेम को डॉमिनेट किया और हम ट्रांजिक्शन में जो है क्विक थे इस मैच में मैं कहूंगा तो स्टार्ट करते हैं इस क्या करते हैं इस वीडियो को पहले सबसे पहले मैं बात करना च और 3-1 जो है हमने कल का मैच जीता तो I am a genius मैंने प्रेडिक्शन सही दी थी और अगर मैं बात करूँ तो मैंने कल के प्रिव्यू में ऽेहां खेला और वो एकडम perfect pass जालता है आप इस sequence को देखिए एक बार कुबासी को ball मिला है और कुबासी ने जो है एकडम किता perfect ball one time ball जो है सीधा firminal lopes को सीधे फेगी है और firminal lopes का जो है वहां पर काफी अच्छा control आया था फर्मिन लोपेस जो है उस चांस को convert डाई कर पाते हैं लेकिन कुबासी का आप एक बाल प्लेइंग अबिलिटी देखे भाई कितना perfect बाल प्लेइंग अबिलिटी गिया है ऐसे अपने prime में जो है बंदे जो 24, 25, 26 साल में होते हैं ऐसे तब वो ball जो है progress का ऐसे ball जो है वो distribute करते हैं लेकिन ये अभी 17 साल के age में इतना mature की इस type की ball क्या करते हैं progressing कर पा रहा है दूसरे point की बात करेंगे अगर हम तो पहला goal कहां से आये था आप एक बार देखिएगा ये भी जो है पहले goal के starting भी जो है कुबासी से स्टार्ट होता है कुबासी को ball मिलती है कुबासी एकदम weight करते हैं काम रहते हैं ball पे वो cancello को खुचते है cancello को उसने ball दी अब cancello को जो ball मिलती है तो cancello पता है कि वो जो है one on one take on नहीं कर पाएंगे तो cancello जो है wait करते हैं run pick करने का और perfect time पर रफीनिया ने रफीनिया run डालते हैं और cancello जो है उस run को pick करते हैं and the next thing is that रफीनिया cut back करते हैं और लवन्डाउस की जो है वो चांस छोड़ देते हैं क्योंकि this goal matters to the Barcelona teammates just look at it उसके बाद आप क्या करते हैं match में अगर आप बढ़ेंगे तो उसके फिर यमाल का command देखने को मिलेगा second goal पे corner रहता है corner से जो है ball जो है deflect होती है अब देखें यमाल के पास इस sequence में ball है इस sequence में कोई भी बंदा रहता है वो headle लेके है फिर कुछ करके clear करता है लेकिन यही पर आते हैं लमीन यमाल यही पर आती है यह difference में कर यही पर आती है यह इस age में इतनी अच्छी क्या करता है wonder खूबिया इतनी अच्छी qualities यमाल one touch लेते हैं उनके नपोली के player को जो है take on करते हैं मतलब वहाँ से ball लेके निकलते हैं और फिर जो है वो भागते है वह इस पेस उनको देखता है और उसका भाई वह क्या कहते हैं एकदम तेजी से भागते हुआता है और लेवन डॉसकी का आप एक बार यहां पर sequence देखेगा लेवन डॉसकी दोनों defenders के बीच से रन मारते हैं और दोनों defenders को अपने साथ इंगेज करते हैं डोनों defenders को रन को द अपने डिफेंडर जो रहता है ना पूली को अपने body को shift करता है और उस time perfect pass जो है लमीन यमाल रफीनिया को डालते हैं रफीनिया through on goal होते हैं अपने right foot पे लेते हैं बाल को right foot से वो shot लेते हैं जो की pull पे लगता है लेकिन the next thing is that cancello arrive करते हैं और cancello जो है finish करके जो है perfect goal ज अब यहां था लेवन डॉसकी का गेम जो है ना जादे खराब था ना जादे बढ़ी है था मैं कहूंगा लेवन डॉसकी गेम काफी average मैं कहूंगा एप्रॉक्स 7.27 पॉइंट स्टार के रिटिंग से जो है जा रहा था हूंका गेम लेवन डॉसकी जो है link up play काफी अच्छा कर रहे थे और आप एक बर यह सीक्वेंस देखिएगा लेवन डॉसकी जो है यह बॉल लेवन डॉसकी मिलती ही वो हाफ टन पर तुरंत क्विक टरन करते हैं और वहां फाउल जीत रहे थे और पोजेशन जो है बार्सलोना को वापस दिलवा रहे थे जो कि यह काफी सिस्टम से रफीनिया फ्लैंक पे उस बंदेगंदे ओन्डॉसकी एंगल भी ब्लॉक कर तो मदब लोपेस जो है दो लो को कट कर दिया वहां पर रफीनिया उनको प्रस करने यहां प्रेस करना और फिर सब जो है एक man to man marking कर रहा है और उसके बाद भी आपके पास कुबासी या फिर क्या कहते हैं डिफेंस मेंगर हम देखेंगे अब यहाँ पर एक sequence में दिखा रहा हूँ आपको यहाँ पर एक chance मिलता है Cancelo को जिसमें Cancelo काफी अच्छा कर सकते थे Lopez जो है ball मिलती है Lopez को Lopez जो है one time ball Cancelo को देते हैं अब Cancelo को ball मिलती है तो Cancelo जो है वहाँ से हो सकता है और उनके पासिंग ऑप्शन थे लेकिन Cancelo जो है वह सकाई कर देते हैं लेकिन उस पर जाले कुछ करने की बात है ने क्योंकि यह match जो हम comfortably जीत रहते तो Cancelo यह सब क्या कहते हैं कर सकते हैं अब यह आप जरा सा यह वाला sequence देखेगा जहां से नपोली का गोल आता कि बालल जो है आउट वाइड रहती है बाल को जो है बाल फ्लैंग सपे चल लाए रहती है अब फ्लैंग से क्या क elements प्लेकर को बाल मिलती है और वह सीधे जो है इन बिहारइंड रन जो है एक बंदा नgesch नभी करता है और वह जो है जब बन्दा मार दिया है Então कोई जटा है आप न्रम एक बंदे को क्या करता है और वह सीधा कड़ अगर करता और उसके बाद नपोली का उन्ड फिनिश करता है और नपोली का वहा happen अहैं तो यह जो है थोड़ा सा एक टाइम के लिए स्विच ऑफ हो गए थी थोड़े से से के लिए कुछ इसी में वो गोल आ गया क्योंकि जो है मैं मार्किंग उसमें सही से नहीं होई थी में मार्किंग होई रहती तो इसमें यह भी गोल नहीं आता उसके आदरोरा होके सर से रखा जो कि एक काफी अच्छी चीज़ है अब उसके बाद कुबासी के बारे में जो की लोग मतलब क्या कता है जो डर था सबसे जादे कि वो सीमन को कैसे हैंडल करेंगे आप इस फोटो को देखिए इस सीक्वेंस को देखिए आप कुबासी जो हैं वो भुली कर रहा है थे जैसे उसीमन को बॉल में कुबासी जो ए टैकल के लिए जा एक डम ब्यूटी था गूंडोगाजन बॉल रिसीफ करते हैं रोबाटो जो है एकडम पॉफेक्ट रं जो है वो लो उन और रोबाटो जो है रोबाटो ने काफी अच्छा पर डिसेड गोल जो आपको गेम डिसाइड करते हैं और उसके बाद आप प्लेयर की सलिप्रेशन को देखिए एक बार कि प्लेयर किस तरीके से सलिब्रेट कर रहा है उसके बाद जब थर्ड गोल हो जाता है फिर तो भाई यमाल लमीन यमाल भाई मजे ले रहा है वो बॉल उसको मिलती हो फिसलता है अब फिसलने एक बाद भी जो है अपनी ट्रिक के स्तमाल करके वो फाउल वहाँ पे जीतता है और उसके बाद जो है वो प्लेयर्स को नपोली करता है को बॉल मिलते हैं अगर को इसके बाद जो है फिर मैच हम लोग जीट जाते हैं कुबासी एकदम खुश यह कितना प्यारा प्लेयर है मैं आपको बता नहीं सकता है उसके बाद जो है पूरी टीम जो है सलिब्रेट करती है फैन्स के सामने और अब देखना पड़ेगा कि हमें आगे की टीम में जो है कौन मिलती है और आर्सनल ने भी अपना गेम जो है पेनल्टी शूट आउट में जीत लिया आर्सनल वाला गेम मैं देख नहीं पाया तो आर्सनल वाला गेम जादे बात नहीं कर पाएंगे लेकिन क्या कहते हैं जिस आर्सनल का पेनल्टी शूट आउट में जाता है तो मुझे एक टाइम पे लगा कि आर्सनल जो हो सकता है कि मैच यहां से गवा सकते हैं लेकिन आर्सनल नहीं हुआ है उन्होंने अपने पेनल्टी सब पॉफिक तरीके से लिए और जिसके नाते जो है आर इस वीडियो में बस इतना ही था अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करेगा चैनल को सब्सक्राइब करेगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए थैंक्यू सो मच वाचिंग टेक किया